नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्ण कुमार शुक्ला PVRstudy पर आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं, चैप्टर वन कंप्लीट हो, हो चुका है। ये है चल रहा है कक्षा नाइन्थ का NCERT, नाइन्थ Class 9 का NCERT और चैप्टर वन कंप्लीट हो चुका। आज हम देखते हैं चैप्टर टू। चैप्टर टू है बहुपद। बहुपद किसे कहते हैं, बहुपद क्या होता है, इसको जानने से पहले हम कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स जानते हैं जो कि हम छोटी कक्षाओं से पढ़ते हुए आ रहे हैं। जैसे अगर बात करें चर, चर क्या होता है, चर किसे कहते हैं, वेरिएबल, वेरिएबल क्या होता है। तो वेरिएबल वह होता है, चर वह होता है जिसका मान हमेशा बदलता रहता है, अस्थाई नहीं रहता है, बदलता रहता है। जैसे X Y Z H so on, ठीक है, एक्स वाई जेड, तो इसका मान बदलता रहता है। अच्छा, अचर क्या होता है? अगर बात करें अचर की, अचर non variable, non variable, non variable क्या होता है? जैसे कोई नंबर लिखा है दो पाँच सात, ये सब क्या है? ये अचर है। अचर का मतलब जो कभी ना बदले, कांस्टेंट रहे। तो चर और अचर आप लोग जानते ही हैं। अब जैसे हमने लिखा दो एक्स, ये क्या है? एक बीजीय व्यंजक है, एक पद का व्यंजक है। अगर हमने लिख दिया कि two x plus three Y, ये भी क्या है? एक बीजीय व्यंजक है और इसमें कितने पद हैं? दो पद हैं। इसमें एक पद था, इसमें दो पद था। ऐसे ही हमने लिख दिया कि मान लीजिए three x plus four Y plus seven Z, इसमें कितने पद हैं? तीन पद हैं, तो ये तीन पद वाला व्यंजक हो गया। तो ये है बीजीय व्यंजक। जब इन्हीं बीजीय व्यंजक को, इन्हीं बीजीय व्यंजक को जब एक या एक से अधिक बीजीय व्यंजक को जोड़ करके लिखते हैं तो उससे क्या बनता है? बहुपद बनता है, जिसमें बहुत सारे पद होते हैं। बहुपद का मतलब जिसमें बहुत सारे पद हों। देखिए, दो या दो से अधिक बीजीय व्यंजक के योग से बने पद को बहुपद कहते हैं, ठीक है। तो अब बहुपद होता क्या है? जैसे अगर हमने लिख दिया कि three x plus four Y plus nine, ये क्या है? बहुपद है, इसमें बहुत सारे पद हैं, बीजीय व्यंजक है, बहुपद है, ठीक है।
अब हमने लिख दिया कोई five x square plus seven x plus nine, ये भी क्या है, बहुपद है। हमने लिख दिया five x square plus three y power three plus five y square plus seven x की पावर थ्री प्लस सेवन, ये भी क्या है, एक बहुपद है। बहुत सारे पद हैं। तो बहुपद दो या दो से अधिक बीजीय व्यंजकों से बने पद को बहुपद कहते हैं। बहुपद भी कई तरह के होते हैं, जैसे मान लीजिए कभी-कभी आता है एक पद, एक पदीय बहुपद, द्विपदीय बहुपद, त्रिपदीय बहुपद, ठीक है। तो आइए देखते हैं कि एक पदीय बहुपद या एक चर वाले बहुपद क्या होते हैं, ठीक है। देखिए अगर हम देखते हैं एक चर वाले बहुपद, पॉलीनोमियल्स इन वन वेरिएबल, जिसमें ऐसे बहुपद जिसमें केवल एक वेरिएबल हो, एक चर हो। एक का चर का मतलब अगर x है तो केवल उसमें x ही हो, केवल एक चर हो। जैसे हमने कहा कि five x square minus three x plus seven, ये क्या है, इसमें x और x केवल एक ही चर है। हमने कहा कि फाइव एक्स की घात four minus three x square plus five x minus seven, कुछ भी लिख सकते हैं, एट ही लिख देते हैं, माइनस एट। तो यहाँ पर क्या है, x x x केवल एक ही चर है, तो ये क्या होगा, एक चर वाला बहुपद होगा या पॉलीनोमियल्स इन वन वेरिएबल, इसमें केवल एक ही वेरिएबल है तो ये एक चर वाला बहुपद होगा, ठीक है। अगर हम बात करें कि बहुत सारे वेरिएबल वाला बहुपद, तो अगर जिसमें कई सारे चर रहेंगे वो एक चर वाला बहुपद नहीं होगा, इसमें कई सारे चर रहेंगे। जैसे हमने x वाई जेड सबको मिला दिया, जैसे five x square plus seven y square plus five x minus seven y plus eight, कुछ भी लिख दिए, तो ये इसमें दो चर आ गए, एक चर x हो गया और एक चर y हो गया, तो इसमें कितने दो चर आ गए, x और y। तो ये एक चर वाला बहुपद नहीं होगा, ये दो चर वाला बहुपद हो जाएगा। ऐसे अगर तीन चर आ जाएंगे तो कई चर वाले बहुपद हो जाएंगे, ठीक है। तो अब देखते हैं कि कभी-कभी पूछता है एक पद वाला बहुपद, द्विपद वाला बहुपद, त्रिपद वाला बहुपद, ठीक है, ये क्या होता है, एक पदीय बहुपद, द्विपदीय बहुपद। तो देखते हैं अगर जिस बहुपद में केवल एक पद हो, ठीक है, तो जैसे एक पदीय बहुपद है तो इसमें जैसे हमने लिख दिया कि फाइव एक्स, ये क्या है, एक पद है, हमने लिख दिया फाइव, केवल फाइव लिख दिया, तो ये भी क्या है, एक पदीय बहुपद है, ठीक है, इसमें केवल एक पद है जो कि चर है, अचर है, और इसमें चर और अचर दोनों है। हमने लिख दिया सेवन वाई एट एक्स, ये सब क्या है, एक पद वाले बहुपद है। अगर हम दो पदीय की बात करें, द्विपद वाले बहुपद की, तो क्या होगा, जैसे द्विपद होगा तो जैसे हमने लिख दिया three x plus five y, ये द्विपदीय बहुपद हो गया।
Five x square minus seven y square द्विपदीय बहुपद हो गया। Eight x plus three x square क्या हो गया, द्विपद वाला बहुपद हो गया। तो ये सब सारे क्या हैं, द्विपद वाली। अब त्रिपद, द्विपद का मतलब बाई, बाई का मतलब दो, बाइनोमियल्स, त्रिपद ट्राइनोमियल्स, एक पद होता है मोनोनोमियल्स। त्रिपदीय बहुपद जैसे इसमें तीन पद है, मान लीजिए five x square plus seven y plus six, त्रिपदीय हो गया। और मान लेते हैं six x square plus eight y square plus seven x, त्रिपदीय बहुपद हो गया, तीन पद हो गया। ठीक है, तो इस तरह से ये था बहुपद का कॉन्सेप्ट्स और बहुपद के बेसिक्स। अब आइए देखते हैं, हम बहुपद को स्टार्ट करते हैं चैप्टर 2.1 से। पहले क्वेश्चन देखते हैं कि क्या कहता है। ठीक है, एक्सरसाइज, Exercise 2.1 देखेंगे, Exercise 2.1। ठीक है, चलिए देखते हैं। ये है Exercise 2.1। निम्नलिखित व्यंजक में कौन कौन एक चर में बहुपद हैं, कौन कौन से नहीं हैं। इसमें आपको बताना है कौन कौन से एक चर का बहुपद है और कौन कौन सा एक चर का नहीं है। तो देखते हैं पहला, पहले में क्या है, लिखा है कि four x square, four x square minus three x plus seven. ठीक है, हमें सिर्फ ये बताना है कि कौन कौन से एक चर में हैं। तो इसमें देखिए कितने चर हैं, एक चर है, दो चर, एक ही चर है, मतलब एक्स एक्स, केवल एक ही चर है एक्स। तो ये एक चर में बहुपद है, तो इसमें लिख देना एस, एक चर में बहुपद है। कितने चर में, एक चर, एक चर में है, एक चर में बहुपद है। अगर कोई बहुपद एक चर में नहीं है तो उसमें हम लिख देंगे एक चर में नहीं है, जैसे y square plus under root two, इसमें कितने चर हैं, इसमें एक ही चर है, कौन सा, y। इसमें के, लिखेंगे इसमें केवल एक चर है y, अतः यह एक चर में बहुपद है। ठीक है, ऐसे ही तीसरा लिख देंगे, तीसरे में क्या है, three under root t plus t under root two. ठीक है, तो इसमें भी क्या है, एक चर में बहुपद है, केवल ही तो है, टी है, लेकिन की इसमें टी है, लेकिन कि अगर हम देखें टी की घात कितनी है, इस पे अंडर रूट है, और यहाँ पर टी की पावर कितनी होगी, अंडर रूट पे हमने बताया था अगर कहीं अंडर रूट लिखा है, जैसे मान लिया अंडर रूट टी है, तो इस पे टी की पावर वन बाई टू होगी, जो कि एक पूर्ण नंबर नहीं है, पूर्ण संख्या नहीं है। तो अगर किसी बहुपद में किसी चर पर पूर्ण संख्या नहीं है तो ये एक बहुपद ही नहीं होगा। ये क्या है, बहुपद नहीं है, अंडर रूट टी है, क्योंकि टी की पावर क्या है, एक पूर्ण संख्या नहीं है, इसलिए ये बहुपद, बहुपद नहीं है, बहुपद नहीं है। ठीक है, ये वाला बहुपद ही नहीं है। क्यों नहीं है, कारण बताना है।
कारण ये है कि t की घात जो है वो एक पूर्ण संख्या नहीं है। पूर्ण संख्या नहीं है, क्या है, एक बटे दो है। एक बटे दो एक पूर्ण संख्या नहीं है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। चौथा क्वेश्चन देखते हैं क्या है। ये चौथा और कब पांचवा क्वेश्चन है। चौथे में क्या है कि y धन y बटे दो, y धन y बटे दो, सॉरी y बटे दो नहीं, दो बटे y है। इसको ऐसे लिखेंगे y धन दो बटे y। ठीक है, तो अब इसमें देखें कितने चर है, एक चर है y, y एक चर है, लेकिन अब इसमें देखें क्या ये बहुपद है कि नहीं है। तो यहाँ पर y की घात एक है, लेकिन यहाँ पर y नीचे है और ये ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा, टू वाई घात घात माइनस एक। तो जब घात माइनस में होगी या फिर घात भिन्न में होगी, रूट में होगी, तब जो है वो एक बहुपद नहीं होगा। तो ये क्या है, एक बहुपद, बहुपद नहीं है, बहुपद नहीं है। ये क्या है, एक बहुपद नहीं है। अब पांचवा क्वेश्चन देखेंगे। पांचवें में देखें कितने चर हैं। x एक चर हो गया, y दूसरा चर हो गया, t तीसरा चर हो गया। इसमें कुल कितने चर हैं, तीन चर वाला बहुपद है। ये कितने चर वाला बहुपद है, तीन चर वाला बहुपद है। तो एक चर वाला बहुपद कौन कौन से थे, एक चर वाले बहुपद सिर्फ हमारे पास ये वाला हुआ और पहला हुआ और कौन सा हुआ, बस पहला ही हुआ, दूसरा बहुपद है ही नहीं। आ, नहीं दूसरा भी है, सॉरी दूसरा भी क्या है, एक चर वाला बहुपद, किस, क्योंकि इसमें एक चर है तो ये भी एक चर में है, एक चर में। तो पहला और दूसरा एक चर का बहुपद हुआ, तीसरा बहुपद ही नहीं है और चौथा बहुपद नहीं है। पांचवें में कितने चर हैं, तीन चर हैं। ठीक है, तो यही हमको पहले में निकालना था। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। आपको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कहाँ पे नहीं आ रहा, हम आपको फिर से बताएंगे। ठीक है, तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरा। तो दोस्तों ये है दूसरा क्वेश्चन। इसमें बताना है निम्नलिखित में एक्स स्क्वायर का गुणांक लिखिए। एक्स स्क्वायर का गुणांक, गुणांक का मतलब होता है उसके आगे लिखा हुआ अंक, एक्स स्क्वायर के आगे लिखा हुआ अंक। तो अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, two plus x square plus x. X square के कौन सा अंक है, कोई नहीं है। जब कोई नहीं रहता तो वहाँ पे क्या मान लेते हैं, वन। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या हुआ, वन। हमारा आंसर क्या हुआ, वन। दूसरे में देखते हैं, यहाँ पर एक्स स्क्वायर के आगे क्या है, कुछ नहीं है, तो यहाँ पर वन मान लेंगे। और यहाँ माइनस है तो माइनस के साथ वन, यानी यहाँ पर एक्स स्क्वायर का गुणांक कितना हुआ, माइनस वन। ठीक है, इसमें देखिए एक्स स्क्वायर कहाँ है, यहाँ है। एक्स स्क्वायर के आगे कौन सा नंबर लिखा हुआ है, पाई बटे दो, तो यही एक्स स्क्वायर का गुणांक हो गया, यही हमारा आंसर हो गया। बस केवल एक्स स्क्वायर के आगे लिखा हुआ नंबर एक्स का, एक्स स्क्वायर का गुणांक होगा। अगर एक्स का गुणांक पूछता तो हम एक्स के आगे वाला नंबर देखते, यहाँ भी एक्स के आगे वाला, ठीक है। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर का गुणांक पूछा। अब आइए देखते हैं इसमें, इसमें एक्स है, एक्स स्क्वायर इसमें है ही नहीं है। तो अगर एक्स स्क्वायर नहीं है तो हम मान लेते हैं, अगर होता मान लीजिए root two x minus one, जब कोई एक्स स्क्वायर का गुणांक ही नहीं है तो उसका गुणांक हम जीरो लेते हैं, जीरो आंसर हो जाएगा। कैसे? क्योंकि अगर हम मान ही लेते हैं कि जीरो एक्स स्क्वायर, कोई फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जीरो से गुणा करेंगे तो ये पूरा जीरो हो जाएगा और हमारा व्यंजक यही बन जाएगा। तो एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ पर जीरो ले लेंगे। जहाँ पर वो चर ही नहीं है तो उसका गुणांक हम जीरो लेकर के लिख लेते हैं, आंसर जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो आइए देखते हैं तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है? क्वेश्चन नंबर तीसरा आपको बहुत ही इजी चैप्टर है, बहुत आसानी से होगा, बस करते जाइए, साथ में रहिए, सबको आएगा, सबको समझ में आएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है, बहुत ही आसान है। इसमें पैंतीस घात के द्विपद, पैंतीस घात के द्विपद और सौ घात के एक पदी का एक एक उदाहरण देना है। तो भाई चाहे जितनी घात हो हम उदाहरण तो दे ही सकते हैं कि द्विपद है तो हमें दो पद लिखना है, ठीक है। हमने लिख दिया x plus दो, कुछ भी लिख दिए x plus four, x plus अट्ठारह, और द्विपद दो पद होना चाहिए, दो पद हो गया, ले टू एक्स प्लस टू लिख दिए। अब घात पैंतीस होनी चाहिए तो हम x की घात पैंतीस लगा देते हैं, कौन सा फर्क पड़ता है। तो यही हो गया हमारा आंसर। अब ऐसे ही हम व्यंजक कुछ भी लिख सकते हैं, बस दो पद होने चाहिए, ठीक है। हमने लिख दिया कि फाइव एक्स की घात पैंतीस plus three x square plus seven, ठीक है। तो इस व्यंजक की, इस बहुपद की मैक्सिमम घात एक पैंतीस होनी चाहिए, मैक्सिमम अधिक से अधिक इसकी घात पैंतीस होनी चाहिए, बस। छोटी से छोटी आप कितनी भी घात लिख दो, पैंतीस से छोटी, ये पैंतीस घात का द्विपद बहु ही माना जाएगा, पैंतीस घात का बहुपद ही माना जाएगा, ठीक है। अगर हम कोई नंबर लिखते हैं जैसे थ्री एक्स की घात पैंतीस plus five x square plus six x की घात तीन प्लस फाइव एक्स की घात अट्ठारह प्लस सेवन एक्स की घात नाइनटीन, कुछ भी लिखते हैं तो ये भी एक बहुपद होगा, लेकिन कि ये द्विपद का बहुपद नहीं होगा और ये इसमें भी सात हटा देंगे, केवल दो पद निकालना है तो हम इस तरह से दो पद का बहुपद ही लिखेंगे, ठीक है। तो ये भी एक पैंतीस घात का बहुपद होगा, लेकिन केवल दो पद ही लिखना है तो हम दो पद, एक ये और एक ये, मतलब दो ही पद इसमें लिखना है, ठीक है। ऐसे ही इधर सौ घात के एक पदी, इसमें होनी चाहिए सौ घात, लेकिन होना चाहिए एक ही पद। लो, हमने लिख दिया फाइव एक्स घात सौ, हो गया एक पद का बहुपद। हमने लिख दिया थर्टीन एक्स घात हंड्रेड, हो गया एक पद का बहुपद। ठीक है, ये सारे एक पदी बहुपद हैं और घात कितनी है, सौ है। ठीक है, तो इस तरह से ये हो जाएगा। अब देखते हैं question number four. Question number four में क्या है। क्वेश्चन फोर, यह है क्वेश्चन नंबर फोर, बताना है निम्नलिखित बहुपद में प्रत्येक बहुपद की घात कितनी है। तो हम घात जब देखते हैं तो उस बहुपद के चर पर लगी, ध्यान दीजिएगा चर पर, किस पे, चर पर लगी मैक्सिमम घात, सबसे अधिक वाली घात देखेंगे। इस पे घात एक है, इस पे घात दो है, इस पे घात तीन है, तो सबसे ज़्यादा घात क्या है, तीन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तीन। इसकी घात, इस बहुपद की घात क्या है, तीन। आंसर हो गया। बस बस सिर्फ इतना ही देखना है, इतना आसान। चार माइनस एक्स वाई स्क्वायर, तो यहाँ पर चर कौन सा है, वाई है, और वाई पर घात कितनी है, अधिकतम दो है, तो आंसर हो गया दो। यहाँ पर चर कौन सा है, टी, और टी पर घात कितनी है, एक, तो यहाँ पर आंसर क्या हो गया, एक। इस बहुपद की घात कितनी है, एक, यही हो गया आंसर। यहाँ पर चर क्या है, इसमें चर है ही नहीं है, इसमें चर कुछ है ही नहीं है, तो यहाँ पर घात क्या होगी, हो जाएगी जीरो। बस आंसर हो गया। तो बहुत ही आसान चैप्टर है, उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा। एक क्वेश्चन और है, क्वेश्चन नंबर फाइव, आइए उसको भी देख लेते हैं और फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज पर। ठीक, तो ये है क्वेश्चन नंबर फाइव। इससे आसान एक्सरसाइज आपको नहीं मिलने वाली है। इसमें केवल ये बताना है, बताइए निम्नलिखित बहुपदों में कौन कौन बहुपद रैखिक हैं, कौन कौन द्विघाती हैं, कौन कौन त्रिघाती। अच्छा देखिए, त्रिघाती कौन सा होगा जिसमें तीन घात होगी, द्विघाती कौन सा होगा जिसमें दो घात होगी, और रैखिक कौन सा होगा जिसमें एक घात होगी। जिस बहुपद की मैक्सिमम घात की बात हो रही है, मैक्सिमम घात एक होगा वो रैखिक होगा, मैक्सिमम घात दो होगी तो द्विघाती होगा, मैक्सिमम घात तीन होगी तो त्रिघाती होगा। आइए देखते हैं question number five, x square plus x, इस पे एक घात है, इस पे दो घात है, तो मैक्सिमम घात कितनी हुई, दो, घात कितनी हुई, दो, तो ये कौन सा बहुपद हुआ, द्विघाती, द्विघाती बहुपद हुआ, खत्म। इसमें x माइनस एक्स की घात थ्री, तो इसमें अधिकतम घात कितनी है, तीन, तो ये कौन सा हुआ, त्रिघाती बहुपद हुआ, त्रिघाती बहुपद। ठीक है, इसमें एक्स वाई स्क्वायर वाई, इसमें अधिकतम घात कितनी है, दो, तो ये क्या हुआ, द्विघाती बहुपद हुआ, द्विघाती। इसमें अधिकतम घात कितनी है, अचर की घात देखेंगे, सॉरी चर की घात एक्स, एक्स की घात कितनी है, वन, तो ये कौन सा हुआ, रैखिक, कौन सा हुआ? रैखिक बहुपद। जिसकी घात अधिकतम घात एक होगी वो रैखिक बहुपद होगा, रैखिक। इसमें चर की अधिकतम घात कितनी है? एक, तो ये भी क्या होगा? रैखिक। इसमें अधिकतम घात कितनी है? दो, तो ये कौन सा होगा? द्वि, द्विघाती और एक पदीय, एक ही पद है, द्विघाती एक पदीय बहुपद, ये भी एक पदीय है, ये तीन पदीय, दो पदीय, दो पद, दो पद, ठीक है, एक पद, तो पद भी देखेंगे तो ये द्विघाती पद पूछा होता तो पद भी बताते, घात पूछा, ये कौन सा अधिकतम घात तीन है, तो ये कौन सा हुआ? त्रिघाती बहुपद, ठीक है। तो ये है आपका Exercise 2.1 आज फिनिश होती है और फिर हम आगे अब देखेंगे Exercise 2.2। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। PVRstudy चैनल को सब्सक्राइब करिए और PVRstudy ऐप डाउनलोड कीजिए पूरी class के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बहुत बहुत धन्यवाद।